जहिन साथियों, सत्तरभी BPSC को लेकर के बिहार लोग सेवा आयोग के द्वारा एक महत्वपून अपडेट जारी किया गया है सबसे पहले तो आप अपडेट का सार समझ लें, फॉर्म भरने की अंतिमतिती को बिस्तारीत किया गया है यानि आगे बढ़ाया गया है और साथी साथ कुछ अन्य जो उसमें बिकल्प दिये गये थे एडिट करने के समय में, जिसको अभी एडिट कर पाना संभव नहीं था उसको भी एडिट करने का आपके पास अब आप्शन दिया गया है तो इस वीडियो में आप इस नोटिस को अच्छी तरह से समझे और नोटिस के अकॉर्डिंग आप अपने फॉर्म को अब आराम से और अच्छे से भढ़िएगा सबसे पहले तो ये नोटिस जो जारी किया गया है देख सकते हैं कि एकिरित सत्तरवी संयुगत परतियोगिता परिक्छा को ले करके ये नोटिस है इसमें सापत वर पर कहा गया है की एकिकरित 70 रभी संयूत प्रतियों गिता परिच्छा है तुँ ऑनलाइन आवेधन करने की प्रक्रिया में निमलकित सुधार किये गया है यानि जो सुधार आयोक के द्वारा बताया गया है उसी सुधार के बारे में यहाँँपर है पहला सुधार क्या है ये अपडेट डीटेल सी लिंक के माध्यम से अभ्यर्थी OTR जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन करते थे उसकी बाद में अंकित अभ्यर्थी का नाम पिता का नाम माता का नाम एबम जन्म तिथी के कॉलम को छोड़ कर निबंधन यानि रजिस्ट्रेशन क कि अन्य सभी कॉलमों में सुधार कर सकेंगे अभी पहले आप समझिएगा इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ था अपडेशन करने को ले करके लेकिन उसमें कुछ और बातें बताई गई थी लेकिन यहां पर आयोक के द्वारा संसोधित किया गया है क्योंकि बहुत आरे बच्चों को इसमें तकलीफ हा रही थी फॉर्म बरने में तो अब इस नोटीस में साप्त और प्रस्पस्ट कर दिया गया है कि आप केबल क्या नहीं बदल सकते हैं आपका नाम नहीं बदला जा सकता है पिता का नाम नहीं बदला जा सकता है जन्मतिती नहीं ब अपडेट होगा तो आयोग के बेव साइट पर दीनांक 29 अक्टूबर 2024 से ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथी तक अपडेट डिटल्स लिंक उपलब्द रहेगा यानि 29 अक्टूबर 2024 से आपको अपडेट करने का मौका मिलेगा कब तक मौका रहेगा जब तक की डेट लास्ट जो बढ़ाया गया है फॉर्म भरने का उस समय तक आप इसको अपडेट कर सकते हैं लेकिन अपडेट एक ही बार मौका मिलेगा ये भी ध्यान में रखना है आगे मैं बताता हूं तो पहला क्लाउज तो ये है दूसरा क्लाउज कहा गया है कि एक इक्रित सत्तर भी स संयुक्त परतियोगिता परिच्छा है तू ऑनलाइन आवेदन में यदि अभ्यर्थियों द्वारा भुगतान करके आवेदन की प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है अंकित किये गए डेटा यथा फोटो इत्यादी में तूटी है तो वैसे अभ्यर्थि भी चार कॉलमों को छोड़कर से इस कॉलम में दिनांग 19 अक्तूबर 2024 से अपडेट कर सकते हैं यानि उन बच्चों के लिए दूसरा कॉलम है जिन्होंने अब फॉर्म भर लिया है सत्तरवी का फॉर्म भर लिया है उनके पास भी 19 अक्तूबर 2024 से अपडेट करने का लिंक मौजूद रहेगा वो चार जो कॉलम दिये गए हैं यानि आप अपना नाम इता का नाम माता का नाम और जनमतिथी को छोड़कर बाकी अगर कोई बिकल्प है भले ही आपने इस बार पेमेंट कर दिया है इसके बावजूद अगर लगता है आपको कहीं मैं अपडेट कर सकता हूँ या कर सकती ह तो आप अपडेट कर सकते हैं दूसरे में ये बताया गया है इसरा क्या है वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा परिच्छा सुल्क का भुकतान करते हुए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है परन्तु आरक्षन कोटी अब ये समझना है आरक्षन कोटी जेंडर में अपडेट सुधार करना चाहते हैं तो तदनुसार औपबंधिक अतरिक्त परिच्छा सुल्क का भुकतान बैंक डिमांड ड्राफ्ट इन फेबर ऑफ सेक्रेटरी बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन पटना पेवेलेट पटना के माध्यम से करना होगा इस पॉइ अपडेट करना है तो अपडेट करना है तो अपबंधिक अतरिक्त परिच्छा सुल्क का भुकतान करना होगा एक डिमांड ड्राफ्ट बना करके डिमांड ड्राफ्ट किसके फेबर में बनेगा तो इन फेबर ऑफ सेक्रेटरी ऑफ बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन पटना पेवेलेट पटना जो डिमांड ड्राफ्ट का कॉलम देखिएगा तो वहां पर ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी पेवेलेट कहां रहेगा प परिक्षा अंकित करते हुए एक्जामिनेशन कंट्रोलर बिहार लोकसेवा आयोक मंद्रह नहरू पत्थ पतना के पतेपर स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपको ये भेजना है जैसे मान लिया जाए आपको अगर अपने आरक्षन कोटी और जेंडर में अपडेट करना है त पतना पेबल एट पतना और उस जो आपको दिया जाएगा डिमांड ड्राफ उसको एक लिफाफे में भरिये लिफाफे पे अपना रेजिस्ट्रेशन नंबर और कौन सा फॉर्म आप भरे हैं सत्तर भी संहुत परतियोगिता परिक्षा अंकित कर दीजिए अपना रेजिस् पत बेली रोड पतना आठ लाख एक के पते पर अस्पीड पोस्ट के माध्यम से बेजना है ये भी ध्यान रखिएगा अस्पीड पोस्ट के माध्यम से पहुँच जाना चाहिए अब चाउथा जो हमारा कॉलम है वो समझे ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए निर्धारी ति अभी तक जो आपने प्रोसेस समझा वो तो ठीक है लेकिन अब लास्ट डेट कब है एकजाम भरने का तो लास्ट डेट है चार नवंबर दोहजार चॉबिस अपडेट या सुधार करने की तिथी क्या है तो उनैस अक्टूबर से दोहजार चॉबिस से लेकर के चार नवंबर को परिक्षा लेगा तो 17 नवंबर को अब परिहारे कारणों का नोटिस सीगराती सीगर परकासी तो हो जाएगा और नवंबर के माह में अब परिक्षा उम्मीद क्या अबमान करके चलिए 110 परसंट कर्म नहीं होगी ठीक है तो आप लेकिन पहले फॉर्म भरिया और अपनी तैयारी को अच्छे से जारी रखिए अब देखिए उक्त संसोधित तिथी के उपरांत पुना ओनलाइन आवेदन भरने है तू तिथी विस्तारित नहीं की जाएगी लेकिन आयोग ने बोल्ड लक्षरों में साफत और पर क्या लिख दिया कि 4 नवंबर 2024 के बा उस विग्यापन को आप इतने समयत मतलब इस हद तक संसोधित समझेंगे अब देखिए ऑनलाइन आवेदन सब्मिट करने एबं पेमेंट करने से पूर्व अभ्यर्थी सुनिश्चित कर लें कि आवेदन में प्रविष्टी की गई सूचनाएं सही हैं आप भौन भरने से पहले फाइनल अप्रूवल से पहले ये सुनिश्चित कर लीजे कि आपने जो भरा है वह सही है कि नहीं है क्यूंकि यहां पर साथ तोर पर कह दिया गया है उपर्यूक्त अपडेट ऑप्शन उपलब्द कराने के उपरांत यदि तुर्टी हुई तो इसकी पूर्ण जिम् पूर्वक आप भर सकते हैं प्रेसेंटली हो करके जितना अप धैरी पूर्वक अपने फॉर्म को भरना है सोच समझ के भरना है ठीक है और देख सकते हैं नोटीस आज है 15 अक्तूबर 2024 परिक्षा नियंत्रक बिहार लोगसेबा आयोग पतना के हिसाब से नोटीस आ गया है तो फॉर्म भरने की अंतिमतिती 4 नवंबर है अच्छे से फॉर्म भरिए आप सभी को 70 BPC का फॉर्म भरने के लिए थैंक यू बेरी मच